वे बज़िट पेश होने के बाद राइपुर से सांसत ब्रिज मोहन अगरवाल राजननद गांप पहुचे थे और राजननद गांप पहुचकर मोधी थ्री पॉइंटों के प्रथम बज़ट की जम कर प्रशन साखी उन्होंने कहा तेज जुलाई मंगलवार को केंद्री वित से दोहजार पच्चिस को पेश किया है इसमें विक्सित भारत की रणनीती का भी खुलासा होगा आत्यवस्था में मांग बढ़ाने से ठोस कदम उठाए जा सकते हैं वित्तमंद्री निर्मला सीतारमन ने यूवाव को खास तोफ़ा दिया है उन्होंने आगे कहा कि यह प्रतित्तों में चलने वारी एंडिये सरकार का बजट आया है यह बजट भारत को ससक्त भारत बनाने वाला भारत को सक्ति साली भारत बनाने वाला भारत को आत्म निर्भर बनाने वाला और भारत को विक्सित भारत बनाने वाला बजट है अभी तक जितने भी बजट आते थे उन बजटों में गोस्नाएं होती थी परंतु मोदी जी के आने के बास ते ये ग्यालवा बजट है जिन बातों को भी बजट में कहा गया है उनको पूरा किया गया है ये पहली सरकार है जो सरकार जिन बातों की गोस्ना करती है उसको पूरा करती है अभी तक का जो बजट होता था 2014 के पहले का बजट वो बजट टुकडों टुकडों में बटा हुआ होता था और सहरों के लिए प्रधानमंती आवास बनाने के लिए 10 राक करोर रुपे की व्यवस्ता की जा रही है जिसमें ठाई लाक करोर सरकार का होगा केंड सरकार का लाज्य सरकार का पैसा होगा और इसमें लगभग 10 राक रुपे तक का घर जो मीडियम क्लास लोगर क्लास के लोग लेना चाहें उनको सबस्ते दर पर लोन उप्रब्द करवाये जाएगा तो यह एक सहरों में जो जुकी जोपड़ी की बहुत बड़ी समस्या है उसके समाधान के लिए बहुत बड़ा काम होगा कि हर गरीब पक्के मकान में रह सके इसी प्रकार सो सहरों के विकास के लिए जहां पर सड़क की व्यवस्ता साबसफाई की व्यवस्ता जल निकासी की व्यवस्ता और वहाँ पर अच्छे पूट स्ट्रीट बनाए जाएंगे जो की हाइजिनिक भी हो जिसके माध्यम से लोगों को हाइजिनिक फुट उपलब्द हो और ऐसे इस्थान उपलब्द हो यहां पर लोग विश्वास के साथ में बिना डर भैके जाकर खा सके